हेलो गाईज, मैस्पलीन्स की करेंट एनरजी बता देती हूँ, स्पिर्च्वल होलोग्राम, ग्राउंडिंग हो रही है, लाइक सोल होलोग्राम, कम्प्लीटली आथ से सोल लीड करेगा जूरनी को, डिवाइन इंटर्वेंशन हुई है, कम्प्लीटली मैस्पलीन्स के सारे ही रिफ्लेक्शन, थौर्ट्स, पास्ट, फ्यूचर, इमोशन्स और जितने भी उनके रिफ्लेक्शन्स थे, वो सभी खुच रिलीस किया जाएगा, थूँ डिवाइन इंटर्वेंशन, डिवाइन की इंटर्वेंशन हो रही है, इस बार, प्रेजंट, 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 स्टिलनस में आएगे मैस्पलीन्स, ये डिवाइन इंटर्वेंशन है, और इसमें सोल लीड करेगा जूर्णी को, आप लोग बिस डिसाओ करते हो, तो आपको कम्प्लीटली, ये आप प्रोटेक्टेड बाइ गॉर्डियन अफ ग्रेज, आप बिल्कुल प्रोटेक्टेड ओफ एमनाइन्स, हर एक दिन न्यू डे है, रोज एक नया दिन है, फ्लो विद न्यू डे, एक न्यू होप के साथ न्यू फेट के साथ हर एक दिन को लीड करें, फ्लो करें जोर्नी को, प्रेजन्ट जो है वो वोर्जनीटी है, हॉली है, हॉली सीक्रेट है, तो प्रेजन्ट में रहें, बिल्कुल अन्टच्च बाइ थॉर्ट्स, रिफ्लेक्शन्स, आउटर वर्ल्ड, पास्ट, प्रेजन्ट जो है, वो करेंट स्पिन है, तो प्रेजन्ट मोमेंट में रहोगे, तो चक्राज और मिरकबा करेंटली स्पिन होगा, याद रखें इस बात को, जीवाइन इंट्वेंशन हुई है, तो गम्प्लीटली 5D ग्राउंडिंग हो रही है, शाक्रेड मास्पलीन ग् यहां के चीज़े फॉल अफ होंगी और यह बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज है, ड्रास्टिक डेशिशन है, बाइक गलाटिक फैमिली, गलाटिक काउंसल और फेडरेशन, लाइट काउंसल, हर जग से यह स्ट्रॉंग मेसेज आए कि डिवाइन इंट्वेंशन होगा, और यह बहुत बड़ा चेंज होगा, ड्रास्टिक चेंज, यह बहुत बड़ा ड्रिशिशन है, जो की लिया जा रहा है, साटिस्फच्ट इनрजी आई है, कम्प्लीटली, साटिस्फाक्षन इनरजी आई है, हार्मोनियस पीस इनरजी फ्लो होरे है, अंटच्च्ट बाइ जो होते हैं वो खौली फ्रीक्वेंसी होती है उसके साथ फ्लो हो जाईए प्रेजंट बेस कॉंशियसनस आई है जो की बिलकुल नाचरल है सोल इस पर्मनेंट प्यूर कॉंशियसनस फ्लो हो रही है यूनियन जो है वो बिलकुल आपकी है आप फ्लो प्रेजंट में यूनियन में फील करी है अपने आपको हार्मोनियस, पीस एनरजी, साटिसफाक्शन एनरजी, फेइत एनरजी में प्रेजंट जो है वो स्टिलनस है सी, गॉर्ड तुर प्रेजंट प्रेजंट में रहोगे तो गॉर्ड को देख पाऊगे South Pole जो है वो North Pole के साथ आपके body में उपर North Pole और नीचे South Pole है जो North Pole के तरफ आपकी frequency हाई हुई है तो obviously body temperature balance में आई है आप oneness में आए हो completely duality हटा दी गई है आपके अंदर से आपका जो दोनों brain activate किया गया है Left and right intention जो है वो inner love है आपका आपका intention pure है pure inner love को represent करता है क्योंकि पूरा journey inner love को लेकर है frequency को लेकर है Kundalini frequency जो है वो ताइम लाइन हाइस ताइम लाइन हाइस ताइम लाइन जो है वो present ताइम लाइन होता है happy ताइम लाइन होता है Surrender to divine source, divine source पे surrender रहे हैं Union consciousness flow हो रही है completely आपके अंदर तो unconditional boundless love feel हो रहा है positivity shift हो रही है perspective आपकी mind calmness में आ रही है completely permanently faith in union, have faith in soul pure intentions आ रही है आपकी universe जो है वो आपको कह रहे है कि relax हो जाएं relax बिल्कुल relax mode पे क्योंकि चीज़ें बहुत positively shift हो रही है perspective आपके जैसे मैंने बोला था भी divine intervention हो रहा है तो completely आप positivity की तरफ shift होंगे और completely 5-D consciousness grounding होगी आपका body self release होगा beautiful synchronicity और science मिला दिया जाएगा आपको reality पे काफी बड़ा drastic change है यह dreams जो है वो alignment में आ जाएंगे तो holy taste करिए holy purity को taste करिए in present moment daydreams जो होते है वो harmonious हो जाएंगे और holy pure love जो है वो intentions यहाँ पे आपको calmness और permanent रहेगा focus करिए abundance पे masculine जो है वो pure flavor को taste कर रहे हैं आप feminity आप present satisfaction frequency में हैं और यह आपकी destiny है याद सिर्फ यह आपकी destiny है यही तक पहुँचना है उसके बाद कुछ भी नहीं प्रेजंट satisfaction frequency में आ जाएंगे completely और soul पे surrender mode पे रहे हैं आप बिलकुल protected हो by galactic federation by by goddess kundalini क्योंकि आपकी frequency हमेश अप present highest timeline में आ जाती है कैसे भी हो oneness neutral balance हो रही है love frequency balance में आ रही है choose love frequency हमेशा ही cosmic discipline आ रही है spiritual discipline जिसे बोलते हैं completely आप आपका higher self journey को lead करते हुए जाएगा present hologram में इनर merkabic field correctly spin करता है present consciousness में present highest frequency में time line में dimension में तो हमेशा याद रखें आपकी merkabic field जो है वो आपकी electromagnetic field होती है जो आपके heart chakra के यहां पे होती है और एक crown पे होती है जो के outer होती है inner पे जो होती है वो permanent होती है और वो currently जब present moment में high frequency में spin करता है तो उसमें से एक बहुत ही खुबसूरत electromagnetic frequency निकलती है जो आपके around positivity spread होने में health करती है और आपको भी complete positively spin करती है जब inward में spin होती है तो आपके अंदर बहुत सारी positivity और possibilities open हो जाते है प्योर sacred masculine जो है वो capable है for infinite possibility यह मैं इसलिए भी भोलती हूँ क्योंकि जब आप present में रहते हो आपका focus inward में जब आप चीज़ें अपने लिए करने लग जाते हो तो वो pure intentions होते हैं और pure intentions जो होते हैं वो love frequency होता है अपना कुद का divinity होता है तो यह बात याद रखें crown chakra और cycle chakra जो है वो मोज हो रहा है masculine के यह present energy है अब मैं कुछ guidance दे देती हूं आज मैं sacred feminine sacred masculine और inner child पे दे देती है sacred inner child पे जैसे lotus को देखा होगा आपने lotus में lotus कीचड में रहता है पर उसके उपर वो चीज़ें नहीं लगती है वो बिलकुल untouched होता है आपने देखा होगा पानी चाहे पानी हो या कुछ और भी हो उस पे लगता नहीं है टच नहीं कर सकता तो इसी तरह से feminine जो है वो दीप सीक्रेट होती है उसको कोई टच नहीं कर सकता वो इतनी प्रोटेक्टेड होती है उसको light family light sacred family जो है उसके अंदर जो universe है वो उसको प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं sacred feminine और sacred masculine जो है वो present moment में love frequency में रहते हैं अगर आपका thoughts टच कर गए आपको तो आप sacred divinity से थोड़ा सा imbalance होंगे तो completely sacred divinity को ना छोड़ें present में love frequency में रहें और आपका जो inner child है आपके अंदर सब कुछ है क्योंकि वो hologram आप complete present hologram हो जो कि बहुत खुबसूरती से चीजों को reflect करता है और चीजों को बनाता है अपने around energy create करता है तो आपका divinity बहुत ही union बहुत ज़रूरी है तो बहुत ज़रूरी है कि आप जो हो thoughts के loop में या फिर emotions के loop में outer world के loop में past loop future loops इन loops में से निकल जाएं और present में रहें क्योंकि मैंने जैसे बोला है आपके अंदर सब कुछ है sacred mother, sacred father, sacred wisdom सब कुछ ही आपको protect कर रहा है तो आपको present में एक divinity आप महसूस करोगे एक oneness महसूस करोगे कि आपको आगे क्या करना है कैसे आप present moment को enjoy करें इस पे आप आपका focus completely चला जाएगा तो यह बहुत जुरूरी है आपके growth के लिए आपके light wisdom जो spread होने वाली है धरती पे और earth गया create होने वाला है golden गया तो इसके लिए बहुत important है तो हमेशा अपने present moment पे focused रहें और flow हो जाएं okay guys bye take care